तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी भर्ती का लेटेस्ट इंफॉर्मेशन देने वाला हूं जिस भर्ती को लेकर के अब लाखों कैंडिडेट ये मान चुके हैं कि ये भर्ती जो है अब कभी नहीं निकाली जाएगी। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं भारतीय dak विभाग में ग्रुप सी की भर्ती, जिसमें कि MTS, Postman और मेल गार्ड के पद जो है खाली है। मैं आपको बता रहा हूं अंठानवे हजार से ज्यादा पद ऐसे हैं जो कि इस विभाग में पूरी तरीके से खाली है। और देखिए आज की इस वीडियो में ना मैं आपको कोई झूठी तसल्ली नहीं दूंगा, कोई दिलासा नहीं दूंगा, जो रियलिटी है, जो हकीकत है ना, उसी पर बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों कुछ ऐसे फैक्ट हैं, कुछ ऐसे आंकड़े हैं जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं, जिसको सुन करके आप लोग बिल्कुल चौंक जाओगे। देखिए कोई भर्ती कब निकाली जाती है यार, कोई भर्ती तब निकाली जाती है जब सरकार का आदेश होता है। लेकिन इस भर्ती को लेकर के सरकार का अभी तक कोई भी आदेश नहीं है और इसी वजह से विभाग ने इस भर्ती को लेकर के पूरी तरीके से चुप्पी साध रखी है। विभाग की तरफ से ना जाने कितने साल बीत गए हैं, लेकिन अभी तक कोई भी नोटिफिकेशन जो है जारी नहीं किया गया है। लेकिन डिपार्टमेंटल भर्ती के थ्रू क्या होता है कि कभी-कभी 1000, 1500, 2000 पोस्टें आती हैं और जो gds कर्मचारी हैं, जो dak विभाग के कर्मचारी हैं ना, वही फॉर्म में अप्लाई करते हैं और एग्जाम के थ्रू जो है MTS, मेल गार्ड या फिर पोस्टमैन बनते हैं। लेकिन दोस्तों इसके सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं बात करूंगा ना तो बहुत ज्यादा कठिन नहीं है। सबसे पहले आप लोग जो है ये आंकड़ा देखिए। देखिए भारत देश की अगर मैं बात करूंगा तो कुल पोस्ट ऑफिस की अगर मैं बात करूंगा ना तो एक लाख छप्पन हजार सात सौ इक्कीस टोटल पोस्ट ऑफिस है, जिसमें देश में dak विभाग में कुल कर्मचारी की अगर मैं बात करूंगा, यानी कि भारतीय dak विभाग में कुल कर्मचारियों की जो संख्या है वो है दो लाख अस्सी हजार से भी ज्यादा, यानी कि gds, उसके अलावा MTS, Postman, Mailguard और जो बड़े-बड़े पदाधिकारीगण जो काम करते हैं उनको मिलाकर के दो लाख अस्सी हजार जो है कर्मचारी भारतीय dak विभाग में कार्यरत है। चलिए यहां तक तो ठीक है, लेकिन मैं आपको यह फैक्ट बता रहा हूं कि एक लाख बीस हजार से ज्यादा पोस्ट ऑफिस ऐसे हैं जहां पर कर्मचारियों की भारी कमी है, भारी किल्लत है। इसको आप लोग एक एग्जांपल के माध्यम से समझिएगा कि जैसे अगर कोई ए, एक प्रधान डाकघर है जिसमें कि सौ कर्मचारियों की जरूरत पड़ती है, तो दोस्तों चल क्या रहा है कि सौ कर्मचारियों की जगह चालीस से पैंतालीस कर्मचारियों को रख करके ही पूरा का पूरा पोस्ट ऑफिस जो है, वो जो डाकघर है वो रन कराया जा रहा है, चलाया जा रहा है। और दोस्तों यही रीजन है ना कि 80% जो बीओ है वो पूरी तरीके से घाटे में चल रही है। देखिए इस पर मैं एक सेपरेटेड वीडियो कभी बनाऊंगा। 80% से ज्यादा बीओ ऐसे हैं जो कि पूरी तरीके से भारत देश में घाटे में चल रही है, ठीक है ना। अब इस चीज को आप लोग समझिए दोस्तों कि MTS, Postman और मेल गार्ड की अगर मैं बात करूंगा ना तो अंठानवे हजार से ज्यादा पद ऐसे हैं जो कि रिक्त है। यहां पर मैंने नोटिफिकेशन लगा दिया है, देख सकते हैं कि किस पोस्ट में कितनी भर्तियां रिक्त है। लेकिन यहां पर भी मैं आपको बता देना चाहता हूं, देखिए एमटीएस जिसे हम लोग मल्टीटास्किंग स्टाफ के नाम से जानते हैं, एमटीएस की मैं बात करूंगा तो सैंतीस हजार पांच सौ उनतालीस पद ऐसे हैं ना जो कि पूरी तरीके से रिक्त है, इसे भरना बाकी है। उसके अलावा पोस्टमैन की मैं बात करूंगा तो उनसठ हजार से ज्यादा पद ऐसे हैं जो कि भारतीय dak विभाग में ग्रुप सी की भर्ती जो है इसमें पूरी तरीके से रिक्त है। उसके अलावा मेल गार्ड की अगर मैं बात करूंगा तो 1500 से ज्यादा पद ऐसे हैं जो कि पूरी तरीके से रिक्त है। इन सभी वैकेंसी को काउंट करेंगे आप तो अंठानवे हजार के आसपास ये वैकेंसी निकलती है जो कि भारतीय dak Vibhag में पूरी तरीके से खाली है और उसे अभी तक भरा नहीं गया है पूरी तरीके से। दोस्तों ये जो भर्ती है ना, ये केंद्र सरकार की भर्ती है, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट की भर्ती है, जिसमें ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट जो है ये अप्लाई कर सकते हैं। कहने का मतलब यह है ना कि सेंट्रल गवर्नमेंट की भर्ती है तो इसमें आपका टीए डीए मेडिकल की फैसिलिटीज जो है सारी सुविधा दी जाएगी। लेकिन देखिए सवाल ये आता है कि जो सरकारें हैं, जो विभाग हैं, ये भर्तियां क्यों नहीं निकाल रही है। देखिए मैं आपको हकीकत बताऊं दोस्तों, थोड़ा सा कड़वा जरूर है। और आज की सरकारें क्या सोचती है दोस्तों कि जब अंठानवे हजार पदों पर भर्ती निकाली जाएगी तो उसमें लाखों कैंडिडेट ऐसे होंगे जो कि आवेदन करेंगे। बाद में क्या होगा कि उसको ज्वाइनिंग भी देना पड़ेगा और उनको सैलरी भी देनी पड़ेगी। लेकिन सरकार जो है यही नहीं चाहती है, वो आपको सैलरी नहीं देना चाहती है। देखिए भारत देश की अगर मैं बात करूंगा ना तो कहा जाता है कि दुनिया का पांचवा सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश भारत देश है, लेकिन वो किसी काम का नहीं है जब वो भारत देश की गरीबी नहीं मिटा सकता है, बेरोजगारी नहीं मिटा सकता है और महंगाई नहीं मिटा सकती है ना, तो पांचवा अर्थ पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था का कोई मतलब यहां पर नहीं बनता है। देखिए दोस्तों यहां पर मैं आपको एक चीज बता रहा हूं, काफी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं ना जो कि ये सोचते हैं कि इस भर्ती का जो सिलेक्शन प्रोसेस है, चयन प्रक्रिया है, जो सेम जो है gds की तरह होता है। दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसकी चयन प्रक्रिया की अगर मैं बात करूंगा तो पूरी तरीके से अलग है। जी हां दोस्तों, gds में क्या होता है कि दसवीं के परसेंटेज के आधार पर जो है मेरिट लिस्ट तैयार किया जाता है और शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाता है। लेकिन यहां पर बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। यहां पर आपका जो है रिटन एग्जाम लिया जाएगा। सभी फ्रेशर कैंडिडेट जो कि दसवीं पास है, बारहवीं पास है ना, वो यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि जानते हैं देखिए ये सब भर्ती जब आएंगी तो इसमें बहुत ज्यादा क्वालिफिकेशन नहीं मांगा जाएगा। अगर आप दसवीं पास है, बारहवीं पास है, साथ में आपके पास अगर कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज है तो आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन सवाल सबसे बड़ा यह है कि भर्ती कब निकलेगी, वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। सबसे पहले चयन प्रक्रिया के बारे में आप लोग समझिए। देखिए सबसे पहले अगर ये भर्ती आती है कभी भी तो इसमें आपका रिटन एग्जाम लिया जाएगा। मैं आपके सारे कंफ्यूजन को दूर कर दे रहा हूं। यहां पर बिना परीक्षा का जो है आप सरकारी नौकरी नहीं पा पाएंगे। gds की तरह इसमें सिलेक्शन प्रोसेस नहीं होता है। सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम लिया जाएगा, उसके बाद शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा, मेडिकल होगा और फाइनली आपको जो है ज्वाइनिंग दिया जाएगा। यहां पर मैंने कुछ बेसिक डिटेल लिख रखे हैं अलग अलग पोस्ट के लिए, इस चीज को आप लोग समझिएगा। जैसे कि एमटीएस की अगर मैं बात करूंगा, जिसे हम लोग मल्टीटास्किंग स्टाफ के नाम से जानते हैं, उसमें दसवीं पास ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अट्ठारह साल से लेकर के सत्ताईस साल तक का जो है एज क्राइटेरिया रखा गया है। और इसमें अगर मैं सैलरी की बात करूंगा दोस्तों तो शुरुआती जो सैलरी आपको दी जाएगी ना वो अट्ठारह हजार से स्टार्ट होगा। देखिए दोस्तों आजकल के जो बेरोजगार युवा है वो क्या सोचते हैं कि देखिए सैलरी भले ही कम मिले लेकिन उनको एक गवर्नमेंट जॉब मिल जाना चाहिए। सैलरी तो यार समय के साथ साथ बढ़ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। इसीलिए आप देखते हैं जब चपरासी की भर्ती निकलती है, सफाई कर्मचारी की भर्ती निकलती है, तो उसमें लाखों के कैंडिडेट में, हजारों के कैंडिडेट में आवेदन करते हैं जिनके पास अच्छी खासी डिग्री होती है। उन्होंने डिप्लोमा कर रखा है, आईटीआई कर रखा है, बीटेक कर रखा है, उसके अलावा बड़ी बड़ी डिग्रियां ले रखा है। इससे यह पता चलता है कि अपने भारत देश की जो है स्थिति क्या है। उसके अलावा पोस्टमैन और मेल गार्ड की अगर मैं बात करूंगा तो इसमें एज क्राइटेरिया 18 साल से लेकर के 32 साल तक का रखा गया है। और इसमें देखिए होता क्या है कि एज पर गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग जो है एज में आपको छूट दी जाता है। जैसे कि ओबीसी के कैंडिडेट को 3 साल और एससी एसटी के कैंडिडेट की मैं बात करूंगा तो 5 साल का छूट दिया जाता है। योग्यता क्या मांगा जाएगा इसमें, तो दोस्तों अगर पोस्टमैन मेल गार्ड की जब भर्ती आएगी कभी भी तो इसमें 12वीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल दोनों। साथ ही साथ दोस्तों इसमें आपके पास कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज होना चाहिए। देखिए यहाँ पर कंप्यूटर का सर्टिफिकेट नहीं होगा तो चलेगा, लेकिन कंप्यूटर का जो है बेसिक नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि अगर आप मेल गार्ड के पद पे काम करते हैं, पोस्टमैन के पद पे काम करते हैं, तो वहां पर आपको सिस्टम पे भी रह करके काम करना पड़ेगा। इसी वजह से यहाँ पर कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज मांगा जाता है। इसके अलावा रिक्वायरमेंट की मैं बात करूंगा तो लोकल लैंग्वेज की जानकारी होनी चाहिए, यानी कि जिस भी सर्कल से, जिस भी डिवीजन से आप फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं ना, वहां का लोकल लैंग्वेज जो है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात दोस्तों कि देखिए 10वीं और 12वीं के मार्कशीट में आपका जो है मैथ और इंग्लिश, मैं यहां पर लिख दे रहा हूं, मैथ और इंग्लिश का जो सब्जेक्ट है वो कंपलसरी है, मैंडेटरी है कि ये सब्जेक्ट होना ही चाहिए, तभी जाकर के आप जो है अप्लाई कर पाओगे। उसके अलावा दोस्तों पोस्टमैन की अगर मैं बात करूंगा तो यहां पर टू व्हीलर ड्राइविंग लाइसेंस की भी जरूरत पड़ती है। देखिए एचएमवी यानी कि हैवी मोटर ड्राइविंग लाइसेंस और एक होता है एलएमवी जिसे हम लोग light motor vehicle driving licence बोलते हैं, उस लाइसेंस की यहां पर जरूरत पड़ती है, तब जाकर के आप यहां पर अप्लाई कर पाओगे। देखिए पोस्टमैन और मेल गार्ड की सैलरी की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो यहां पर सैलरी gds की तरह 10,000 12,000 नहीं दिया जाता है। इसमें जो है सैलरी आपको बहुत ही अच्छी दी जाती है। जो शुरुआती सैलरी दी जाती है ना वो 21,700 से स्टार्ट होगा और तिरसठ हजार नौ सौ रुपए तक ये सैलरी जाती है। जैसे जैसे समय बढ़ेगा वैसे वैसे सैलरी बढ़ेगी। साथ में आपको इसमें टीए डीए मेडिकल की सारी फैसिलिटीज मिलती है, क्योंकि ये पूरी तरीके से जो भर्ती है ना सेंट्रल गवर्नमेंट की भर्ती जो है, है। अब सबसे बड़ा सवाल यह आता है कि सर ये बताइए ये सारी चीजें तो ठीक है, लेकिन इसका अप्लाई जो है आवेदन कब से स्टार्ट होगा और क्या ये भर्ती लोकसभा चुनाव पर निर्भर करती है। दोस्तों देखिए एक बात मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि विभाग की तरफ से अभी तक किसी प्रकार की कोई भी नोटिफिकेशन जो है इस भर्ती को लेकर के जारी नहीं किया गया है। विभाग ने पूरी तरीके से चुप्पी साध रखी है। लेकिन एक बात मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि अगर दोबारा बीजेपी सरकार आती है ना तो ये मान के चलिए कि ये भर्ती कभी भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। मैं आपको हकीकत बता रहा हूं। और अगर कांग्रेस सरकार पावर में आती है तो उनसे आप ये उम्मीद रख सकते हैं कि ये भर्ती जो है आपको देखने को मिल जाएगी। देखिए अगर कांग्रेस सरकार पावर में आती है ना दोस्तों, तो मैं आपको हकीकत बता रहा हूं, जुलाई या फिर अगस्त महीने तक ये भर्ती आपको देखने को मिल जाएगी। मैं मानता हूं कि अंठानवे हज़ार पदों पर यह भर्ती नहीं निकाली जाएगी, लेकिन शुरुआत में जो कम से कम 30 या चालीस हज़ार पदों पर यह भर्ती आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि कांग्रेस ने जो है अभी 30 लाख बेरोजगार युवाओं से ये वादा किया है कि मैं आपको जो है रोजगार दूंगा। और दोस्तों उन्होंने एक जो है भर्ती भरोसा कैलेंडर भी जारी किया है जिसमें 30 लाख बेरोजगार युवाओं को रोजगार देने की बात की है। और देखिए दोस्तों, ये हकीकत है कि अगर बीजेपी सरकार जो है पावर में दोबारा आती है तो फिर कुछ भी नहीं हो सकता है, ये भूल जाइए कि ये भर्ती कभी आएगी। लेकिन अगर कांग्रेस सरकार आती है तो कुछ उम्मीदें बनती है कि हाँ ये भर्तियां जो है आ सकती हैं, क्योंकि उन्होंने भर्ती भरोसा कैलेंडर में पूरा का पूरा लिस्ट बताया है कि कौन सी भर्ती कब जारी किया जाएगा, उसका एग्जाम कब होगा, ज्वाइनिंग कब दी जाएगी, सारी की सारी जानकारी दे रखी। दोस्तों भर्ती भरोसा कैलेंडर की अगर मैं बात करूंगा तो इस नोटिफिकेशन को अगर आप लोग देखना चाहते हो तो आप चले जाइएगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल रखा है, मैं इस नोटिफिकेशन को डाल दूंगा वहीं पर, ठीक है ना। और देखिए इस भर्ती को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपके मन में क्या राय है वो कमेंट कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप लोग चाहते हैं कि 80% बीओ जो है जो घाटे में चल रही है इस पर मैं एक सेपरेटेड वीडियो बनाऊं तो आप जो है एक बार कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं इस पर एक सेपरेटेड वीडियो बना करके आपको जानकारी दूंगा। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। I hope कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और ये जो मैंने आंकड़े बताए हैं ना, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिली होगी। बाकी वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।